Now this is a controversial statement तो भाई आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ लेटेस्ट अपडेट के बारे में दरह से लिए कोई अपडेट नहीं है यह तो आप सबको पता चल गया होगा जो हमारे चैनल को फोलो करते हैं या आफी डवडी कंपनी को फोलो करते हैं विकोज आज डवडी कंपनी ने अपने ओफिशल यूटूब चैनल पर एक वीडियो अप्लोड करी है ये वीडियो बहुत पहले से रूमर थी आने वाली है ये है रसल मेनिया फोटी का पूरा का पूरा चिठ्था याने की डोक्यूमेंटरी कह लिजे इसको कर्टेंस कह लिजे जो मर्जी कह लिजे रसल मेनिया फोटी कैसे हुई थी क्या प्लैनिंग थी सारी चीज़े रिवील करती गई है आज यूटूब पर करीबन एक घंटे का इनका वीडियो पैकेज अप्लोड हुआ है लेकिन दोस्तों डोडी कंपनी आप उचल रही होगी कि भाई हमारा एक घंटे का पूरा हमने जो रसल मेनिया का बिल्ड़ अप दिखाया है रोट टू रसल मेनिया रोयल रंबल से लेके रसल मेनिया 40 तक तो भाई फैंस खूश हो जाएंगे मज़ा उठाएंगे हमारा हमारी और तारीफ होएगी बिकॉस हम पीक पर तो हैं लेकिन इस वीडियो पैकेज के बाद हम और भी ज़्यादा हाई मौन्टेन पर चड़ जाएंगे लेकिन दोस्तो सारी चीज़े खराब हो चुकी है बिकॉस एक कॉंट्रवर्सिस क्रेट हो चुकी है इस चीज़ को लेके जो डवी डवी कंपनी ने आज वीडियो अपलोड करी है यह गंटे की रसल मेनिया 40 का पूरा डोक्युमेंटरी क्या चीज़े हैं सब बात करने वाला एक छोड़ी से रिकुएस्ट है भाई पूरी वीडियो को देखना बहुत इंटरस्टिंग वीडियो है और सकी मत करना कुछ समझ नहीं आएगा सबसे पहले बात करें भाई what is the controversial चीज मेन टोपिक पर ही बात करूँगा आपका समय खराम नहीं करूँगा दोस्तों देखें ये बात मैं आपको बहुत बार बता चुका कि रस्टल मिनिया 40 जो भी प्लैनिंग थी उसकी प्लैनिंग 6 महीने पहले से ही बनाई जा चुकी थी यानि कि आप समझ सकते हैं कि मैने आपको लास्ट येर ही बताया था अक्तूबर के महीने के अंदर अक्तूबर 2023 में कि रस्टल मिनिया 40 में जो मैचिस होने वाले हैं सारी चीज़े डोडी कंपनी ने ट्रिपल एच ने सेट करके रखी हुई हैं और ऐसी ही आपको रस्टल मिनिया 40 में देखने को मिलेगी और वैसा ही आज वीडियो पैकेज ने बताया गया है कि रोक यानि कि डूइन द रोक जोनसन का जब से सिप्टेंबर के महीने में स्मै ये बात तो क्लियर है कि रोक इस बैक इन द बिजनस और मैंने आपको बताया था कि रोक ने ये बात रिवील करिये कि लास्ट ये अरस्ट में 39 के अंदर ही रोक वर्सिस रोमेंडिक्स होने वाला था लेकिन भाई ड्यू टू मर्जर ये चीज़े रुक गई तो आब चीज इसे क्लियर हो चुकी है आज वीडियो पैकेज में जिसको औरड़ी रिवील कर दिया गया लेकिन दा में कॉंटरवर्शल चीज की भाई यहां पर ट्रिपल एच बुरी तरह से फस चुका है ट्रिपल एच ने कुछ ऐसी चीज़े रिवील कर दी है जो भाई मेरे को समझ न रखा था कि कोडी रोड्स कोई रोल रंबल जी तो आना है लेकिन रसलमेनिया में उसको स्पोर्ट नहीं देना है चीज़े क्या मैं बताता हूँ आपको आपको आप सबको पता है कि जब तक रोक नहीं था तब तक रसलमेनिया 40 का मेंवेंट सेट था रोमन रिंग्स वर्स रोक ने इस बात को रिवील कर दिया कि लास्ट यह रोमन वर्सिस मेरे बीच मैच होने वाला था लेकिन आप यह मैच के लिए मैच के लिए मैं तयार हूँ तब से भाई पूरा ड़डी कंपनी का महौल चेंज हो गया ट्रिपल एस ने रसल मिनिया फोटी का में इवेंट चें लेकिन भाई मेरे को एक बात समझ नहीं आ लिए अगर ऐसा ही था कोडी रोड्स को रोल रॉंबल जितवाने का क्या मतलब था उसके बीचे सिंबल था ट्रिपल अच ने लोजिक बताया कि कोडी रोड्स को अगर वो रोल रॉंबल नहीं जितवाता तो कहीं न कहीं कोडी र आज बोलता है कि Cody Rhodes को Roller Rumble में जितवाने मला था लेकिन Russell Minae में उसको कोई स्पोर्ट नहीं देना चाथा था because Russell Minae में Rowan vs Rock तो कन्फरम था लेकिन due to Cody Rhodes से character खराब न हो जाए Cody Rhodes कमजोर न पड़ जाए इसलिए उसको Roller Rumble जितवा दिया गया अब ये कहाए का भाई clearance है ये कहाए का सपस्टी करण है अब ये तेरे पास सबसे बड़ा star था जो company में 10 सालों के बाद return करा जिसने the best in the world CM Punk तेरे पास CM Punk था भाई तूसको roll rumble जित वादा चलो वो तो chance की बाता कि CM Punk बिचारे injured हो गए roll rumble के अंदर वो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन भाई तेरे पास सबसे बड़ा chance था CM Punk अब CM Punk से भी बड़ा कोई star है तेरे पास अब ये नहीं कहाए दियो भाई Cody Rhodes है Roman Rings है तो भाई मेरे को तो लगता है कि CM Punk से बड़ा कोई superstar अब भी फिलाल पूरे duty company के अंदर है कोई भी नहीं है भाई मेरे ख्यास है तो भाई पूरे वल्ड में CM Punk से बड़ा कोई professional wrestler तो मेरे को दिखता नहीं भाई I'm sorry मैं या partial हूँ लेकिन भाई मेरे को तो लगता नहीं CM Punk एक लोता है था superstar है पूरी professional wrestling industry का जिसने एक अफते के अंदर ही भाई इससे बड़िया हुई है तो CM Punk को ना जितवा कर यहाँ पे Cody Rhodes को जितवा दिया गया भी को CM Punk मैंने आपको बताया था कि इस साल फेवरेट है रोयर रंबल जीतने के और वही फेस करते है रसलमेनिया में सेत रोलेंस को फॉर दा वर्ल्ड हेविवेड चैंपियंशिप कन्फरम मैस था लेकिन भाई रिपल एस ने यहाँ पे अपना गंदा दिमाग लड़ाया उसने Cody Rhodes को जितवा दिया लेकिन सबसे बड़ी प्रॉलम क्रेट Cody Rhodes ने खुदी कर दी भाई यहाँ पे Cody Rhodes ने सबसे बड़ा खिलवार कर दिया अब आप इसको पॉलिटिक्स कहें या कुछ भी कहें मैं बताता हूं क्या चीज थी आपको याद होगा जब Cody Rhodes रोड रंबल जी चुका था इस साल का 2024 का उसके बाद उसने Roman Rings पर साइन कर दिया था उंगली से अपनी की मैं थी मतनब यह चीज कोडी Rhodes ने खुद ही अपनी मर्जी से कर दी कि उसने Roman Rings के तरफ उंगली कर दी और उसको साव इशारा कर दिया इंडिकेशन दे दिया कि मैं तुझे फेस करने वाला हूँ विकोस आप खुछ सोचिए Roman Rings ने एक तरफ के लिए Roman Rings पर चोक गया था भाई यह मेरी तरफ क्यों कर रहा है क्योंकि यह तो प्लैन था ही नहीं फिर पॉलेमन ने का अपने डाडल दिखा उसको तो यह जीज़े प्लैन नहीं थी लेकिन भाई दूडू फैंस का इसके उपर रियक्शन अच्छा आया फैंस ने इसको पसंद किया तो भाई ट्रिपल एस ने कोडी के डी सीजन के साथ जाना सही समझा प्यकोस ट्रिपल एस ने तो भाई यह बोला है कि भाई कोडी रोड्स को फैंस पसंद कर रहे हैं वो रसलमेनिया में रोक रोमन नहीं बलकि कोडी और रोमन देखना चाहते हैं इस वजह से ये मैच को उसने रसलमेनिया में कराने का सही समझा नहीं तो कोडी रोड्स का ओरिजिनल प्लैन था सेत रोलिंज को फेस करना for the world heavyweight championship लेकिन आपको को पताई है भाई ये politics थी कोडी रोड्स ने आपर रोमन इसके तरह विशारा करा और भाई खुद को ticket दे दी लेकिन इसी वजह से आपको कोडी रोड्स versus रोमन देखने को मिला because बीच में रोक भी आ गये थे रोक रोमन होना था लेकिन भाई fans ने चीज़ को पसंद नहीं किया क्योंकि सब चारे थे कोडी अपनी story को finish करते है रेसल मेनिया के अंदर और finally ये चीज़ आपको देखने को मिली so this is a totally भाई politics CW company के अंदर कि भाई Cody Rhodes जिसको तो मैं मैं खूद आपको कह रहा था Cody Rhodes के Roll Rumble जीतने के chances थे ही नहीं भाई Cody Rhodes Chamber को जीतने हो था फिर वो रेसल मेने में रोन को face करता लेकिन भाई मुझे नहीं पता कि Cody Rhodes को back to back Roll Rumble क्यों जितवाया अभी चलो कोई दिक्कत नहीं अभी सब सही है चलो pass की बातें नहीं करेंगे फूचर की बात करते हैं अभी Cody के लिए stolen सही चल रही है लेकिन ये चीज मैं आपको लिखके दे रहा हूँ दोस्तों ये चीज आप लिखवा लिजे मिट से लिखके लिए आज मैं खुद आप से कहा रहा हूँ बिकोज एक समय पे मैं ही चीज को इग्नूर कर रहा था एक साल एक साल यानि कि रसल में आप लिखके देने को तयार हूँ क्योंकि कहते हैं ना भाई ये बात अंडर्टेकर ने भी कही है कि आप अगर अच्छे इंसान हो बहुत अच्छी बात आप अच्छा काम करें लेकिन अगर आप बहुत अच्छे इंसान हो तो भाई आप किसी को पसंद नहीं आओगे बिकोज यही चीज कोडी के साथ होने वाली है अंडर्टेकर ने भी इसी चीज़ पर कोमेंट किया था कि कोडी रोड्स को आप बिबी फेस बनाओ अच्छी बात है लेकिन अगर आप सोच रहें कि उसको लंबे समय के लिए बनाओगे तो फैंस टन कर जाएंगे और उसके बाद तो आपको हिल टन करवाना ही पड़ेगा यह सिटुएशन रोमन रेंस के साथ भी हो चुकी है यह सिटुएशन सैटर रोलेंस के साथ भी हो चुकी है यह सिटुएशन बहुत लोगे साथ हो चुकी है तो कोडी रोड्स कोई अनोखा नहीं है जो प्लैनेट से आया है किसी स्पेशिप से आया है वो भी एक normal इंसान है, normal wrestler है, उसके साथ भी यह चीज़ बहुश्य में होनी है, और इस बात का proof मैं आपको देता हूँ, यह बात होगी ही, confirm बोल रहा हूँ, और इस चीज़ आपको देहने को मिल रही है, अब एक और चीज़ बता हूँ मैं आपको अंदर की चीज़ बहुए ह चुका है कि रसल मिन्या 41 में undisputed championship का match होने वाला है, रोक वर्सिस कोडी रोड्स यह चीज़ कनफार्म है, रोक वर्सिस कोडी रोड्स का match आपको रसल मिन्या 41 में देहने को मिलने वाला है, अगर बहुत से लोग सोच रहे हैं कि रोमन वर्सिस रोक होगा, तो भाई आब कोडी रोमन क्या रहा है, कोडी रोक, अगर यहाँ पर रोक अपना जो है medically cleared हो पाते हैं, अपने injury से सई हो जाते हैं, नहीं तो भाई यह backup plan है, वो है कोडी रोड्स बनाम रेंडी ओर्टन 490 Spirit Championship जी हाँ, अभी summer slam के लिए ओर्टन के plan थे, लेकिन ओर्टन को लगता है कही न गई चीज़ा है, रोल रमबल या फिर रेस्लमेनिया में आसपास गुजरेंगी, लेकिन रेस्लमेनिया 40 में backup plan है, कोडी वर्स रेंडी ओर्टन, यह बात confirm मान लिजे, बिकॉज उसके अलावा तो कोई plan नेजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन due to this politics आपको समझ जा गया होगा, कि WWE company भाई किस तरह से politics करती है, और बिल्कुल करती है भाई, आप खुछ सोचे ना, कि आप खुछ सोचे ए, ट्रिपल एच ने इस बात को कबूला भी था, ट्रिपल एच के हाथ में जादा कुछ नहीं है, अगर आप सोच रहे हैं कि ट्रिपल एच, decision खुज लेता है, DKO एक chief content officer है, यानि CCO है, वो match के result set करता है, लेकिन भाई, सारे decision endeavor लेता है, DKO लेता है, तो ये मत बूली कि ट्रिपल एच हैं सब कुछ कहा है, लेकिन हाप politics होती है, और Cody Rhodes के मामले में आप politics देगी चुके हैं, अब जो लोग Rock Roman देखना चाते थे, जो इन दोनों के fan हैं, हाई social media पर चलता ही रहता है, लेकिन अगर मैं आप personal opinion बताओं, मैं इस चीज़ के बारे में क्या सोचता हूँ, दोस्तों, मैं तो इसी चीज़ के बारे मैं सोचता हूँ कि अगर आप Cody Rhodes को Roll Rumble नहीं जितवाते, तब भी वो champion बन सकता था, विकोज अगर आप उसको Elimination Chamber में डालते हैं, तब भी वो Roman को challenge कर सकता था, लेकिन भाई, आपने Cody को Roll Rumble जितवाया, विकोज अपता था, रोग भी इंगलूट नहीं था, रोग भी Roll Rumble के बाद ही आया है, तो भाई, आपको मेरे को असा लगता है कि कहीं ना कहीं कोडी के लाबा किसी और को जितवा देना च जितवा सकते थे, जो जो चीज अलग हो गई, सारी चीज़े खिचटी पक चुकी थी, समझी, समझी चुकी हो आप, तो कोई दिक्कत नहीं भाई, लेकिन मैं आपको इसर वे बताना चाता था कि भाई, politics हर जगा है, और आज आपने World Wrestling Entertainment में भी देख चुके हो, so this is the latest update guys, this is controversial, अगर आप मेरे को पते हैं, ये comment में आपको अच्छी लगी, नहीं अच्छी लगी, क्या सोच्छेंस बारे में, भाई, please, it's a request, subscribe to the Culture of Wrestling, subscribe कर दो भाई, इकनूमर मत करो, वीडियो लाइक करो, share करो, दोस्तों करो, see you next, thank you very much.